दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में, जहां पर आप इस मार्केट की गिरावट के में खरीदारी करते हुए चल सकते हैं। जिस शेयर के बारे में हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले अगर आप उसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ये शेयर्स लगभग 2014 से लेकर 2019 तक कोई बड़ी तेज़ी हमें देखने को इस शेयर के अंदर नहीं मिल रही थी। लेकिन अगर अब आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बड़ा ब्रेकआउट हमें बनते हुए देखने को मिला और देखते ही देखते पिछले दो साल में शेयर ने काफ़ी शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। मैं आपको कंपनी का नाम भी बता देता हूँ। कंपनी का नाम है केपीआर मिल। जी हाँ दोस्तों, केपीआर मिल के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, जी के पास में लगभग 36 ईयर से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है और आप देख सकते हैं one of India's largest vertically integrated garments production facility company provide कर रही है। लगभग 500 कंपनीज को लेकर यहाँ पर जो रैंक दी गई थी उसमें ये कंपनी हमें टॉप पर देखने को मिल रही है। अब अगर हम केपीआर मिल के फाइनेंशियल नंबर्स को भी देखें तो कंपनी ने जो दिसंबर क्वार्टर में अपने फाइनेंशियल नंबर्स डिक्लेयर किए हैं वो भी बहुत ही शानदार है, जहां पर कंपनी का रेवेन्यू लगभग 35% से और कंपनी का नेट प्रॉफिट लगभग 35.52% से इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। और यही नहीं, अगर आप कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखेंगे तो ऑपरेटिंग इनकम भी कंपनी को काफ़ी अच्छी जनरेट हुई है, लगभग 288 करोड़ रुपीस की कंपनी ने ऑपरेटिंग इनकम जनरेट करी है, जो कि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में लगभग 28% अबव है। बात करें कि कंपनी करती क्या है तो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है impressive product range of textile varieties such as readymade knit apparel, fabrics, compact melange, carded polyester, cement, yarn. KPR Mill reaches out to global customer with diligence, superior quality and delivery excellence. तो ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा हमें डाइवर्सिफाइड देखने को मिलती है और सबसे most important small cap company के अंदर इन्वेस्टमेंट करना इसलिए रिस्की होता है क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस नहीं होता है। लेकिन अगर आप केपीआर मिल का रिकॉर्ड्स उठाकर देखेंगे तो इन्हें इनके बिजनेस में 40 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, जो कि एक काफ़ी शानदार है। केपीआर मिल की बात करें तो ये किस फ्यूचर पर काम कर रहे हैं, तो एक्टिव ऑटोमेशन पर काम कर रहे हैं, एक्सपांडिंग होरिजन्स पर काम कर रहे हैं, न्यू वेंचर्स को यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं और ये इनके कस्टमर से पूरी तरीके से फ्रेंडली होने की कोशिश कर रहे हैं। तो डेफिनेटली इस शेयर्स के अंदर भी आप एसआईपी कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है Jubilant food limited. Jubilant food limited का भी चार्ट पैटर्न सेम आपको ऐसा ही देखने को मिलता है, यानी कि कंपनी जब से लिस्टेड हुई थी तब से लेकर 2017 तक कोई बड़े रिटर्न्स यहाँ पर हमें इस शेयर के अंदर देखने को नहीं मिले, लेकिन कंसिस्टेंसी से कंपनी ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट बना कर दिए, जिस कारण से जैसे ही यहाँ पर ब्रेकआउट बनते हुए देखने को मिला, सबसे पहले शेयर्स दो हज़ार रुपये के लेवल पर गया, फिर यहाँ पर हमें एक रिवर्सल देखने को मिला, लेकिन अगेन वहाँ से हमें जो इसका अंदर रिवर्ट देखने को मिला, शेयर्स देखते ही देखते चार हज़ार रुपये के लेवल को टच कर चुका था। तो यहाँ पर जो आपको फ्री फॉल देखने को मिल रहा है, वहाँ पर आपके पास एक अपॉर्चुनिटी बन रही है जुबिलेंट के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की। बात करें कि जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड के अंदर जो लास्ट वीक हमें एक बड़ी अपडेट देखने को मिली, जिसमें जुबिलेंट के फूड वर्क के जो सीईओ थे प्रतीक पोटा, उन्होंने यहां पर रिजाइन दे दिया है जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड से। तो क्या इसका कोई बड़ा इंपैक्ट हमें जुबिलेंट फूड के ऊपर पड़ते हुए देखने को मिलेगा? हाँ, इंपैक्ट तो पड़ेगा शॉर्ट टर्म में, क्योंकि प्रतीक पोटा के पास में काफ़ी बड़ा एक्सपीरियंस था इस मार्केट का और उनके सीईओ के पद पर कंपनी ने काफ़ी बड़े अचीवमेंट भी हाथ हासिल किए हैं। साथ ही साथ उनके रेवेन्यू के बढ़ने के पीछे भी काफ़ी बड़ा हाथ यहाँ पर प्रतीक पोटा का माना जाता है। तो कहीं ना कहीं कंपनी के ऊपर इफेक्ट तो पड़ेगा, लेकिन ये देखना बेहद ज़्यादा जरूरी होगा कि जुबिलेंट फूड जो नए सीईओ को अपॉइंट करती है उनके पास कितने साल का एक्सपीरियंस है। अगर वो भी काफ़ी अच्छे एक्सपीरियंसड यहाँ पर निकल कर आते हैं, जो कि डेफिनेटली आने वाले हैं, तो यहाँ पर कंपनी अगेन बाउंस बैक करते हुए आपको देखने को मिल सकती है। अब बात करें कि प्रतीक पोटा का जो रेजिग्नेशन है वो कब से हमें इफेक्टिव होते हुए देखने को मिलेगा, तो 15 जून 2022 तक हमें यहाँ पर जो प्रतीक पोटा है, जो कि करंटली अभी हमें जुबिलेंट फूड के सीईओ देखने को मिल रहे हैं, उनका जो रेजिग्नेशन है वो आफ्टर 15 जून 2022 हमें ये इफेक्टिव होते हुए देखने को मिलेगा। इस कंपनी की खास बात यह है कि ये कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है, यानी कि Jubilant Food Works Limited is an Indian food services company और नोएडा बेस्ड ये कंपनी हमें देखने को मिलती है जो कि उत्तर प्रदेश में है। अब साथ ही साथ बात करें तो कंपनी डोमिनोज पिज़्ज़ा इंडिया के अंदर, नेपाल के अंदर, श्रीलंका के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, पॉपीज़ के अंदर भी मैनेज कर रही है। साथ ही साथ इस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है, जहां पर कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर रेशो है वो लगभग 7.76% से ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, ऑपरेटिंग इनकम की बात करें तो लगभग 18% की जंप हमें इनके ऑपरेटिंग इनकम के अंदर भी देखने को मिल रही है। तो जुबिलेंट फूड वर्क्स डेफिनेटली एक लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा शेयर हो सकता है, यहाँ पर भी आप खरीदारी करते हुए चल सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है बीएसई लिमिटेड। बीएसई लिमिटेड जहां पर रिसेंटली हमें शेयर के अंदर ऑल टाइम हाई भी देखने को मिल चुका है और साथ ही साथ एक बड़ा ब्रेकआउट भी इस शेयर के अंदर बनते हुए देखने को मिल रहा है। कंपनी ने रिसेंटली अपने शेयर होल्डर्स के लिए बोनस भी अनाउंस किया है और साथ ही साथ बीएसई लिमिटेड के अंदर भी मार्केट के अंदर कितनी ही अनसर्टेनिटी रहे, ये शेयर्स हमेशा आपको प्रॉफिट ही बनाकर देगा। लास्ट वीक ही हमें बीएसई लिमिटेड के अंदर एक बड़ी बल्क डील्स भी होते हुए देखने को मिली है, जिसमें आप देख सकते हैं बोफा सिक्योरिटीज ने यहाँ पर 27 करोड़ रुपीस के जो शेयर है वो यहाँ पर बाय किए हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि बीएसई लिमिटेड फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिलती है। तो यदि आप यहाँ पर भी खरीदारी करना चाहते हैं तो कह सकते हैं कि अभी आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए। जब शेयर जब इस शेयर के अंदर करेक्शन आते हैं तब आप यहाँ पर इस शेयर के अंदर भी खरीदारी करते हुए चल सकते हैं। थोड़ी सी रिस्की कंपनी है, लेकिन हाँ, अगर आप लॉन्ग टर्म पर्पज़ का व्यू रख के इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो नो डाउट यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।